पेटा यासरे बंदा आपको भला और क्या कहे जिस जगा से मुहबत शुरू होती है आपका तो कादी वही पे खताम होती है यासरे टाइम इंसिट्यूट के हमज़ा इमाम माना जमीन आस्मान में बहुत ज्यादा फर्क है अरे काला तो मैं भी हूँ पर आपका तो बेड़ा बर्क है यासरे जी सी उ फैसलाबाद वालो अगर आपको हमारा जनाब सदर शैतान लगता है तो वो आपका मजाया मकरर हमें नासिर खान जान लो तो नासिर खान जान बादा से टावल ले लो मंटू का एक नाबह ले लो शीर नहीं मिली तो क्या हुआ जोली में ही चावल ले लो जी सी यू लहोर की मिस जिलेट कंबन के अंदर जरूर रहा करो पर इन पठानों से जरा धूता और गोमा यूनिवस्टी के आफाथ आपकी तारीफ में सिर्फ इतना ही क्याना चाओंगा के आजाओ आंटी कर लो चांटी लगई जेल फ्लैट है तोंसा वालो उठालो इसको पी बड़ा टैट और जूब के ऐसे बैठे हैं जैसे रब ने जोड़ी बनाई है नोजवानों घबराओ मत ये दोनों बैन भाई वो सामने जो बैठा है मैफिल के ये शाद है शकलो सूरत से ये बनता लगता तो पट्टान है पर जितना ये चिट्टा है ये तोंसा वालो की जान है और जनाबे सद्र घबराए मत ये नया पाकिस्तान पाकिस्तान हमारी जान है पाकिस्तान हम सब को प्यारा है जनाबे सद्री ओरेंच ट्रेन सदर वड़ाइक त्यारा है और मेरी जेड में कार की चाबी है जनाबे सद्र नजर ओ उदर ये आपकी भावी है और जो कुछ भी मैं बोल रहा हूँ सचलो इसको मान तक्रीब सुनकर तुम खुद को होगी अमेजिन जान हमेजिन तो कि ये नाशाथ को आप शाहत करते हैं आईए पुराने पाकिस्तान को भी याद करते हैं तो चन्योटी फरनीचर पर बैठे जनाबे सद्र पालीस और माशूप में एक चीज मुझतरिक है और वो ये के दोनों खापी कर छोड़ देते हैं तो माशूप से मुझे याद आती है राबिया तो भूप भूपने वालों को शर्मिंदा करते हैं आईए मरती हुई राबिया को फिर दिना करते हैं जनाबे सद्र तवज्व फरमाएं राबिया ते मेरा फोन पर पहली मरतबा राब्ता तब हुआ जब मैं बोरियों के दर्म्यान खड़ा पिर बाते हुई मुलाकाते हुई दिन हुए राते हुई और राबिया की मुहबत में दो साल राबिस्ता पिर आओ देखाना ताओ मै बहुत था सशार पर शादी के लिए आ गया एक और उमीदवार इससे पहले के हम दोनों में से होती सेलेक्शन हम दोनों के दर्म्यान तैपा गया अलेक्शन तो अलेक्शन वाले रोज मैंने राबिया को फून किया और कहा कि शाम तक मेरी काम्याबी का तुम्हे लग पता जाएगा राबिया आपको क्या मलूं मुझे बहुत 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 लेकिन मेरे हरीप ने मेरा दुख बढ़ा दिया और देखते ही देखते अलेक्शन हरा दिया सब तो समझ रहे थे मैंने चुप साधनी पर मैं चिला उठा के वो गई है धान दली पहले तो कुछ नहीं किय मंगर अब दछा करना मैं नेविडी चोपर देदिया धरना तो धरने के दोरान मैं ने राबिया को फून किया और टा कि मेरे सामने एक लड़की प्यारी ऐह ही है ऐऊ यहोगय होगय होगय हो मैं क्या तरू हूँ? मैं बहुत दूर हूँ, मजबूर हूँ, तो तुम भी रामे आने वाली हरतिवाद तोड़ दो, राबिया प्लीज! राबिया के साथ मैंने की थी भलाई, पर राबिया में निकली पूरी गुला लाई, उसने पुराने पेगामात को सरियां कर दिया, और इस मजबूर इनसान को बदराम होने के बाद, जब लोग मुझे कहने लगे बदराम खान, तब मेरी जिन्दगी में आई इनाम खान, और मैंने मांग ली माफि, मैंने तो कुछ नहीं किया, बस सीना कर लिया जाक, चुप कर के मैंने दे दी इनाम को तलाग, अब अंदर ही अंदर, इनाम की दूरी मुझे खा गई है, पीर्णी आ नहीं रही, पीर्णी आ गई ने नतीदे में, नया पाकिस्तान तो क्या बगता, मुहबद गई चिन ता तिर्ड दिन तो मुहबद में नाकामी के बाद जब बढ़ने लगी मेरी घुल्चन खुदा का करना ये हुआ मिल गई मुझको घुल्चन तो जनाबे सब आँखें उसकी कच्चे खुमार की मानिन भूंट उसके पके अनार की मानिन कटीला बदन दो धारी तलवार के मानिन नशा उसका बन्नू की नसवार के मानिन दिन की खुली बलोचों की शलार के मानिन पहार की मानिन जूटी थी वो शाम के अखबार की मानिन मुझें थी उसकी आरिफ लोगार की मानिन पर उसको मैंने शामिले फरेंट कर दिया और शादी के लिए रिष्टा भी सेंड कर दिया तो उसका अबा बोला शादी के रिष्टा बेज़र मैं आपने कर दी बहुत देर मैं बोला ठीक है लोजी गोरी आया पर गोरी का नाम सुपियों से जनून आ गया तो अगले ही दिन उसका मुझे फून आ गया तो मैंने बाते सुनाने की गड़ से पौरान फून उड़ा लिया पर गुल्शंग के अबे ने मुझे मिलने बुला लिया मगर मिलने जाने से पहले मैंने खूप की प्रैक्टिस क्योंके गुल्शंग का अबबा और चार चाचेते जस्टिस फिर शुरू हो गया मेरा सवाल जब पुछे के मुझे सवाल तो सवालात खत्म होने के बाद मुझे फैसला सुनाया गया तो दो ने कहा कि गुल्शंग से इसकी शादी का कोई सीन नहीं है क्योंके लड़का अभी सादी को अमीन नहीं है ये सुनने के बाद मेरे सर में हुआ दर्थ तो गुल्शंग ने मेरे लिए गरीन टी बना दी और बागी तीन ने घुसे में जे-ई-टी बना दी तो जे-ई-ई-टी बनने के बाद कुछ ने कहा के फैसला मेरे हक में आ गया कुछ ने कहा के मैं पदीद शक में आ गया और फैसले की हर शिक तस्लीम की गई पुरे मुल्क में मिठाई भी तक्सीम की गई तो मिठाई खाने के बाद लोगों ने कहा बले मिठाई में शिरे का एक खत्रा नहीं है मियाजब जियाटी से आपको कोई खतरा दे वगर पैसला आने के पूरे 60 दिन बाद जियाटी मेमरान ने पहने काले कोड गुल्शंग के अपे को पेश कर दी रिपोर्ट फिर देज रहा था जमाना खड़ा हो गया हंगामा मेरा निकल आया अकामा चुपाने पे जब मैं पहल कर गया तो गुल्शंग का अपब भी मुझे नायल कर तो नायल होते ही आया मुझे जनून इतने में मुझे आ गया गुल्शंग का टेलिफून तो मैंने गुल्शंग से कहा आ गया है वो मोसम फूल जब खिलते हैं गुल्षंग थोड़ा भाट में का लो बायोपार्क me थो शतरिया अली में कार मैं उसे मोटसाेइकल पर बिठाकर बायोपार्क के तरफ रमा दमा था जैसे ही मैंने मोटसाेइकल की रव्तार बढ़ाई तो गुल्षंग भुली डरो तेज रफ्तारी के अंजाम से इजाज सब अराम से मैंने मुट साइकल की रफ्तार कम करके एक साइड के तरफ होने लगा तो गुल्शंग चीप के बोली कान में इजाज सब दिर्म्यान में मुट उसे जगर अटा ला रही है पीछे से तो नमबर शटा ला रही है सब्रेयालियोकार्ड मैं उसे गुल्शंग को बायो पास ले गया तो जैसे ही बैठने लगा तो अचानक मेरी बावाजे बलंग पैनामा लीग हो रही है तो मैं बबजे शर्मिंदगी है थे खामोश होकर बैठा जैसे जिनाबे सदर बैठे तो मेरी शर्मिंदगी को छुपाने के लिए गुल्शंग बोली कि अपनी तो हो गई बहुत बात है नए पाकिस्तान पर बात हो जाए तो मैंने कहा जरूर तो कहने लगी बोलो तो मैंने का नए पाकिस्तान पे हम ओर्तों को मुर्गियां देंगे, मुर्गियां अंडे देंगे, अंडों से बच्चे निकलेंगे और बच्चे स्टेट पर गए जब मेरी शर्विंदगी में कमी आ गई, तो उसकी आँख में भी थोड़ी नमी आ गई, तो मैंने उससे पूछा, क्यों आँख में है ये नमी जी, किस चीज की है या कमी जी, वो रोकर मुझसे कहने लगी, अमी जी तो मैं बोला, तुम्हारी अमी नहीं है, तो जिन्दा तुम्हारा पपा है, हाला कि वो तुम्हारा पपा नहीं, बाहु बली वाला खटपा है तो सुनकर मेरी ये बात वो हैरत में पढ़ गई कितनी हुई हैरान के हैरत से मर गई धनाबे सद्र गुल्शम को मर गई तो आधर में जाते जाते सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगा कि धनाबे सद्र आप से जो पर्य बैठे हैं इन्हें बता दें ये सारे इन पर मरे गई राबे सद्र अंदीर का भामे कानी होए में गुपवडा पानी होए जाबे पर आप से अंदीर कॉपवड़ होए